हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है 26 सितंबर और 26 सितंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन, इन क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेंगे वो भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है। तो शीर्ष पर रहने वाला देश कौन सा है दोस्तों? तो यह है स्विट्जरलैंड। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में जो टॉप थ्री कंट्री है वो कौन कौन सी है? तो पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड, दूसरे स्थान पर है दोस्तों स्वीडन और तीसरे स्थान पर है अमेरिका। ये तीनों स्थान आपको याद रखना है। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो रैंकिंग है वह कितने देशों के बीच जारी की गई थी? तो 132 देशों के बीच जारी की गई थी। और इसमें भारत की जो रैंक है वो कितनी है? तो ये छियालीसवीं रैंक है। याद रखना है आपको कि भारत की जो रैंक है वो कितनी है? तो ये छियालीसवीं है। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि लास्ट ईयर जो भारत की रैंक थी वो कितनी थी? तो ये 48 थी। और अब ये कितनी हो गई दोस्तों? तो 46 हो गई है। तो दोस्तों ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो हमने डिस्कस कर लिए। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि डेली एक क्वेश्चन ऑफ the day होता है आपके लिए, जिसका जवाब आपको देना होता है। तो अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। और इससे भी पहले दोस्तों आपने अभी तक हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे, शेयर कर दे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो आपके लिए पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में क्वाड शिखर सम्मेलन 2021 का जो आयोजन है वो कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो इसका जो आयोजन है, मतलब ये जो क्वाड शिखर सम्मेलन है इसका जो आयोजन है वो हुआ है दोस्तों अमेरिका में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले समझना होगा कि ये जो क्वाड है ये क्या है। तो ये दोस्तों ये जो क्वाड है यह भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान देशों का एक समूह है। और इसका मतलब ये समूह का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है? तो प्रशांत क्षेत्र में लोकतांत्रिक देशों के हितों की रक्षा करना और वैश्विक चुनौतियों का समाधान करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि भारत की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्वाड समूह के प्रतिनिधियों के शिखर सम्मेलन को संबोधित किया है। और इस बैठक का जो आयोजन है वो अमेरिका के वाशिंगटन डीसी स्थित व्हाइट हाउस में किया गया था। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे हैं अमेरिका की, जिसकी राजधानी वाशिंगटन डीसी है और यहाँ के जो राष्ट्रपति है वो कौन है? तो ये जो बाइडन है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि वाइस प्रेसिडेंट कौन है? तो ये कमला हैरिस है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है उसका नाम क्या है? तो ये नासा है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसे Business excellence and national achiever award से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया है दोस्तों कपिल पठारे को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कपिल पठारे को महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी द्वारा business excellence and and national achiever award से सम्मानित किया गया है और यह पुरस्कार उद्योग और अंततः भारतीय अर्थव्यवस्था में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया था। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह जो आयोजन है यह ग्लोबल इंडिया बिजनेस फोरम द्वारा आयोजित किया गया था और इसका जो आयोजन है वो कहाँ पर किया गया था? तो ये मुंबई के राजभवन में किया गया था। तो याद रखना दोस्तों आपको कि Kapil Pathare business excellence and national achiever award से सम्मानित किए गए हैं और इनको सम्मानित किया दोस्तों महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने। और साथ ही आपको याद रखना है कि महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री है वो कौन है दोस्तों? तो ये उद्धव ठाकरे जी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वैश्विक स्वास्थ्य वित्त पोषण के लिए डब्ल्यू एच ओ के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त करने की घोषणा की है? किसे नियुक्त करने की घोषणा की है? तो ये नियुक्त करने की घोषणा की है दोस्तों यूनाइटेड किंगडम के पूर्व प्रधानमंत्री गॉर्डन ब्राउन को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि स्वास्थ्य संगठन ने यूके के पूर्व प्रधानमंत्री गॉर्डन ब्राउन को वैश्विक स्वास्थ्य वित्त पोषण के लिए डब्ल्यू एच ओ राजदूत के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 2009 के लंदन जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के अपने नेतृत्व के माध्यम से उन्हें दूसरी महामंदी को रोकने का भी श्रेय दिया जाता है। मैं आपको बता दूं कि ये जो गॉर्डन ब्राउन है इन्होंने उन्नीस सौ सत्तानवे से 2007 तक टोनी ब्लेयर सरकार में राजकोष के राजकोष के चांसलर के रूप में भी कार्य किया है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों पूर्व प्रधानमंत्री यूके मतलब ब्रिटेन के गॉर्डन ब्राउन से। और यहाँ पे हम बात करें दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो ये जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है इसका जो मुख्यालय है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है और इसकी जो स्थापना है वो 1948 में की गई थी। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो डब्ल्यू एच ओ है मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसके महानिदेशक कौन है? तो ये टेड्रोस एडहोम है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश भर में स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना को लॉन्च किया है? तो ये योजना है दोस्तों प्रधानमंत्री सुरक्षित डिजिटल मिशन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन वन। तो मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन का जो उद्देश्य है वो क्या है? तो देश भर में स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल बनाना है, जिससे एक देशव्यापी डिजिटल स्वास्थ्य पारिस्थितिकी तंत्र तैयार किया जा सके, जो मरीजों को अपने स्वास्थ्य रिकॉर्ड को डॉक्टरों और उनकी पसंद की स्वास्थ्य सुविधा के साथ साझा करने और एक्सेस करने और सहमति देने में सक्षम बनाएगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री सुरक्षित डिजिटल मिशन है, इसका जो उद्देश्य वो क्या है, तो सभी नागरिकों के लिए स्वास्थ्य आईडी के साथ सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज, डॉक्टर और स्वास्थ्य सुविधा के लिए अद्वितीय पहचानकर्ता, व्यक्तिगत स्वास्थ्य रिकॉर्ड और टेलीमेडिसिन तथा ई फार्मेसी अन्य घटकों के साथ सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने के लिए एक राष्ट्रव्यापी डिजिटल स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा तैयार करना इसका मुख्य उद्देश्य है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन की भारत ने किस देश के साथ सी टू नाइन फाइव, याद रखना है आपको, मैं बात कर रहा हूं दोस्तों C two nine five aircraft की। तो भारत ने C two nine five aircraft के लिए किससे समझौता किया है? तो ये समझौता किया है दोस्तों स्पेन के साथ। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारतीय मंत्रालय ने छप्पन सी टू नाइन फाइव मध्यम परिवहन विमानों की खरीद के लिए स्पेन की एयरबस डिफेंस एंड स्पेस के साथ करीब बीस हजार करोड़, याद रखना है आपको कितना, बीस हजार करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। और ये विमान भारतीय वायुसेना के एवरो सेवन फोर एट विमानों का स्थान ले गए। तो और यहाँ पे हम बात कर रहे थे स्पेन की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि स्पेन यूरोप महाद्वीप में स्थित है और इसकी जो राजधानी है वो मैड्रिड है और स्पेन की जो करेंसी है वो यूरो है। साथ ही आपको याद रखना है कि स्पेन के जो प्रधानमंत्री है वो पेड्रो सांचेज है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों स्पेन से जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय पावर स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रो पावर एसोसिएशन द्वारा प्रतिष्ठित ब्लू प्लेनेट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया है दोस्तों तीस्ता वी पावर स्टेशन को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन फोर। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हिमालय राज्य सिक्किम में स्थित एनएचपीसी के 510 मेगावाट उत्पादन क्षमता वाले तीस्ता वी तीस्ता पांच पावर स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय हाइपर पावर एसोसिएशन द्वारा प्रतिष्ठित ब्लू प्लेनेट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटरनेशनल हाइपर पावर एसोसिएशन है यह लंदन में स्थित है और 120 देश इसमें कार्यरत है। और साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यह एक गैर लाभकारी सदस्यता संघ है। और ये जो तीस्ता फाइव पावर स्टेशन का जो निर्माण है वो स्वामित्व और संचालन एनएचपीसी द्वारा किया जा रहा है। और साथ ही आपको याद रखना है कि तीस्ता पावर स्टेशन के लिए इस पुरस्कार की जो घोषणा है वो वर्ल्ड हाइड्रो पावर कांग्रेस 2021 के दौरान की गई थी।
और आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्या हाल ही में जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी करने वाला है दोस्तों उड़ीसा। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की जो मेजबानी है वो करने वाला है उड़ीसा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की जो मेजबानी है वो करने वाला है उड़ीसा। तो उड़ीसा के कलिंगा स्टेडियम में इसे खेला जाएगा। और साथ ही दोस्तों ये कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो 4 नवंबर से 5 दिसंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। और यह दोस्तों कौन सा संस्करण है? तो यह 12वां संस्करण है, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं हॉकी की। तो वर्ल्ड में जितने भी हॉकी के जो खेल होते हैं उसे रेगुलेट कौन करता है दोस्तों? तो एफ I H मतलब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन इसे रेगुलेट करता है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है इसकी जो स्थापना है वो 7 जनवरी 1924 को की गई थी और इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और अध्यक्ष नरेंद्र बन्ना है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि ये जो सीईओ है वो कौन है? तो ये थियरी वेल है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन से। और आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक क्रेटर का नाम आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेसन के नाम पर रखा है? तो ये रखा है दोस्तों इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है इन्होंने आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेसन के नाम पर चंद्रमा के जो दक्षिणी ध्रुव है, एक दक्षिणी ध्रुव है जिसका नाम दोस्तों इस क्रेटर पर रखा है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो मैथ्यू हेसन है यह एक अफ्रीकी अमेरिका खोजकर्ता थे जिन्होंने 1909 में रॉबर्ट पीरी के साथ उत्तरी ध्रुव की खोज भी की थी। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सेवरडूप और डी गोलोचो क्रेटर के बीच स्थित हेसन क्रेटर उसी क्षेत्र में है जहां आर्टेमिस कार्यक्रम का उद्देश्य चंद्र खोजकर्ताओं को उतारना है। तो करेक्ट आंसर याद रखना है आपको कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर क्रेटर का जो नाम है वो आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेसन के नाम पर रखा है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए दोस्तों कि ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस अवार्ड से मतलब ये जो ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड है इससे सम्मानित किया है दोस्तों फुमजिले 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 म्लाम्बो एंगकुका को। याद रखना है आपको, फुमजिले लाम्बो एंगुका को ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड है इसे Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिया जाता है। और दोस्तों ये जो गोलकीपर सतत विकास लक्ष्यों की दिशा में प्रगति में तेजी लाने के लिए यह Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे ऑप्शन फोर फुमजिले ग्लाम्बो एंगुका। और आप देख सकते हैं दोस्तों फुमजिले एगांकुका है। और साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इन्हें कि इन्हें लैंगिक समानता के लिए लड़ने और महिलाओं और लड़कियों पर कोविड नाइन्टीन महामारी के असमान प्रभाव को दूर करने के लिए उनकी निरंतर वकालत के लिए सम्मानित किया गया है। और यह पुरस्कार एक ऐसे नेता को मान्यता देता है जिसने सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में वैश्विक स्तर पर प्रगति की है। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर फुमजिले ग्लाम्बो एंगकुका। और आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए दोस्तों, क्या हाल ही में किसी देश के प्रधानमंत्री को एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन देना है। और साथ ही दोस्तों आपको बताना है कि यह प्रधानमंत्री का नाम क्या है और ये जो भी कंट्रीज का सही आंसर होगी उसकी सभी जानकारी आपको कमेंट सेक्शन में देनी है। तो दोस्तों आज का जो वीडियो लेक्चर है वो यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो हमारे Target CivilServices चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.